गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर थर्टी थ्री आई है, इसे अच्छे से लेबल कर लीजिए, डेट डाल दीजिए, क्लास सब्जेक्ट अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिख लीजिए। ये आपकी एसएसटी की worksheet है। आज का विषय है सरकार एवं कानून। तो क्या पढ़ते हैं? जैसा कि आप जानते हैं कि सड़क पर गाड़ी चलाने के कुछ नियम होते हैं। बताइए ये नियम ना हो तो क्या होगा? यानी अगर सड़क पर गाड़ी चलाने के जो नियम हैं वो नहीं होंगे तो क्या होगा? चलिए इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, यातायात के अगर नियम नहीं होंगे तो उससे दुर्घटना हो जाएंगी, पैदल चलने वाले और जानवरों को चोट लग सकती है, अराजकता और भ्रम की स्थिति पैदा हो सकती है, है ना। तो इसीलिए संविधान का होना बहुत ज़रूरी है। अब देखिए ये आपको सेकंड दिया गया है, यदि आपके विद्यालय में एक छात्र आने जाने तथा कक्षा में पढ़ने के लिए समय सारणी यानी टाइम टेबल ना हो तो क्या होगा, है ना। अगर आपके स्कूल में जो आने जाने का टाइम है, आप सुबह कितने भी चले जाएं, कितने बजे भी छुट्टी हो जाए आपकी, अगर ऐसा हो तो क्या होगा? चलिए आंसर देखते हैं। आंसर यहाँ से लिख सकते हैं, अगर स्कूल में टाइम टेबल नहीं होगा तो बच्चे अपने पसंदीदा विषयों को पढ़ेंगे, बाकी चीज़ों को पढ़ेंगे नहीं, तो उसके बाद क्या होगा कि वो फेल हो जाएंगे, है ना। इसके बाद जब टाइम टेबल नहीं होगा, कोई रूल नहीं होगा, कोई कानून नहीं होगा, कभी भी आएंगे, कभी भी जाएंगे, कभी भी छुट्टी कर लेंगे, कोई उन्हें डांटने वाला नहीं है, है ना। तो इसलिए नियम का होना बहुत ज़रूरी है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे लिखा है, जब आप अपने साथियों के साथ मिलकर कोई भी खेल खेलते हैं तब किसी तब नियम किस प्रकार तय किए जाते हैं, है ना। जब आप गेम खेल रहे होते हैं तो क्या नियम तय करते हैं, किस प्रकार नियम तय करते हैं? चलिए इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे कि भाई खेल में नियम इसलिए होना ज़रूरी है क्योंकि अगर हम खेल में खेलते समय प्रतिदिन जो खिलाड़ी हैं उनको मारा पीटी ना होने लगे, है ना। और दूसरी चीज़ें हैं कि यदि हम स्लाइड पर हैं या झूले पर हैं तो किसी को धक्का ना दें, है ना, अपनी बारी आने का इंतज़ार करें। इसलिए कोई भी अगर हम खेल खेल रहे हैं तो उसमें नियम और कानून का होना बहुत ज़रूरी है। अब देखिए अगला क्वेश्चन लिखा है, खेलते समय किसी साथी द्वारा नियम ना मानने पर क्या किया जाता है? तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। देखिए आप यहाँ से लिखेंगे, अगर कोई साथी नियम का पालन नहीं करेगा तो हम क्या करेंगे, उसको पालन करने के लिए कहेंगे। अगर वो फिर भी नहीं करेगा तो हम क्या करेंगे, उसे खेल से बाहर निकाल देंगे कि भाई अब तुम खेल नहीं खेलोगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ लिखा है, कोई भी कार्य करते समय नियम बनाने और उनका पालन करने की ज़रूरत होती है। किसी भी देश में सभी लोग एक साथ मिलकर रह सकें, इसके लिए भी नियम बनाने होते हैं, ठीक है। इन नियमों को ही किसी भी देश के कानून कहा जाता है, जो अलग-अलग देशों में अलग-अलग तरीके से बनाए जाते हैं, है ना। भाई नहीं तो सब अपनी अपनी दादागिरी करेंगे, कोई किसी की सुनेगा ही नहीं।
अपने माता पिता अथवा शिक्षक से चर्चा करके बताइए कि किसी भी देश में कानून देश में बनाए जाने वाले कानून क्या सभी के लिए बराबर होने चाहिए? यदि आपका जवाब हाँ है तो उसका कारण भी दीजिए। तो चलिए इसका आंसर देख के वीडियो को फिनिश कर दें। आंसर यहाँ से लिख सकते हैं कि लोकतंत्र में ये महत्वपूर्ण है क्योंकि क्योंकि लोकतंत्र किस लिए महत्वपूर्ण है? क्योंकि लोकतंत्र का सुझाव है कि किसी के साथ भी धन, घन यानी कि धन, पैसा, जाति, रंग, धर्म किसी के आधार पर क्या है, असमानता नहीं करनी चाहिए।